Hi friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल youtuberdostpoonam में।
आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको rispiti, शीतपित्त या pitti के बारे में बात करने वाली हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो rispiti से या शीतपित्त से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। उन्होंने बहुत सारी दवाएं खा ली, बहुत सारे डीआईवाई यूज़ कर लिए, बहुत सारे ट्रीटमेंट करवा लिया, बहुत सारे आयुर्वेदिक चीज़ें ले ली, लेकिन उनका जो शीतपित्त है, जो pitti है, वो दूर नहीं हो रहा है और वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो आज उनके लिए मैं वीडियो बना रही हूँ। एक्चुअली मैंने कुछ दिन पहले ही अराउंड सात से आठ महीने या दस महीने पहले एक वीडियो डाला था शीतपित्त के ऊपर। उस पर आप सबने इतना प्यार दिया, इतने भर भर के कमेंट आए, उसके लिए आप सबका दिल से thank you so much कि आपने उस वीडियो पे इतना ज़्यादा प्यार दिया। एंड उस वीडियो पे बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे, मतलब उन्होंने कोई भी डीआईवाई यूज़ करी है या उन्होंने कोई भी मेडिसिन यूज़ की है एंड उनसे उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ हुआ है, तो उन्होंने अपनी जो बात है वो मेरे साथ साझा की है। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि उन लोगों की जो बात है उन लोगों के लिए मैं वीडियो बनाऊं जिन्होंने अपनी बात जो है वो रखी है बाकी दूसरों की मदद करने के लिए। बस मैं उस पर थोड़ा सा वर्क है जो वो कर रही हूँ, मीन जो वो लिख के गए हैं उस पर मैं थोड़ा सा जो सर्च है वो अभी कर रही हूँ एंड जैसे ही मैं श्योर हो जाती हूँ उस पर उस पर मैं वीडियो जो है वो ज़रूर बनाऊंगी। एंड आप लोग जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको शीतपित्त कभी हुआ था और आपने कोई भी ट्रीटमेंट लिया है, उससे आपको हंड्रेड परसेंट आराम जो है वो मिला है, तो आप अपनी राय जो है, जो मेडिसिन है, जो भी डीआईवाई है, जो भी आपने आयुर्वेदिक या आपने जो भी चीज़ें यूज़ करी हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के जाइए। मैं उस पर बहुत सारा सर्च करूंगी एंड फाइनली मुझे लगेगा कि इस पर वीडियो बनाना चाहिए तो मैं आप लोगों की बात जो है वो वीडियो के माध्यम से ज़रूर अपलोड करूंगी, तो आप लोग ज़रूर लिख के जाइए। अब मैं आपको बता दूं कि शीतपित्त, rispiti या जो pitti है उसको कैसे ठीक करना है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं कि ये कोई बहुत बड़ी बीमारी है तो नहीं, ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है। एक्चुअली क्या होता है, जब ठंडक होती है तब जैसे बरसात हो जाती है या ठंडक हो जाती है, या कभी आप बहुत ज़्यादा एसी में सो गए हैं या आप बहुत ज़्यादा ठंडक में रहते हैं, बहुत ज़्यादा देर तक पानी में रहते हैं, कुल मिला के आपने बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ें खा ली हैं, आइसक्रीम वगैरह, तो जो बॉडी का टेम्परेचर है वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है एंड बहुत ज़्यादा ठंडे में रहने के कारण जो शीतपित्त, जो pitti है वो उछल आती है। कैसी होती है, मतलब छोटे-छोटे स्पॉट जो है वो पड़ जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा खुजली करते हैं एंड बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये बहुत बड़ी बीमारी है एंड शायद ये जो बीमारी है ये कभी जाए ही ना। तो आप लोग प्लीज़ ऐसा कुछ मत सोचिए, ये बहुत बड़ी बीमारी नहीं है। बहुत ही आसानी से ये जो बीमारी है ये ठीक हो जाती है। बहुत सारे लोगों की ये जो बीमारी है जल्दी से ठीक नहीं होती है। एक्चुअली वो जितने दिन ट्रीटमेंट लेते हैं बस उतने दिन ही उनको आराम मिलता है, उसके बाद उनका जो आराम है वो नहीं मिलता है। तो आप लोग, मैं आपसे बोलना चाहूँगी कि आप लोग ठंडी चीज़ें जो भी हैं, मान लीजिए आइसक्रीम वगैरह है या जो भी ठंडी चीज़ें हैं उन पे थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। ठंडी जगह पे बहुत ज़्यादा अगर आपको pitti निकलती है तो आप ठंडी जगह में जाना अवॉइड कीजिए। और साथ साथ मैं आपसे ये भी बोलूँगी कि आप बहुत ज़्यादा ऑयली जो खाना है वो खाना बंद कर दीजिए, बाहर का खाना बंद कर दीजिए। जैसे बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना, बहुत ज़्यादा मतलब तेल का जो भुना खाना होता है वो बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो आप लोग ये सारी चीज़ें जो है वो बंद कर दीजिए। क्योंकि क्या होता है, बाहर जो शॉप वाले होते हैं कई बार उसी ऑयल से बार बार फ्राई कर कर के बनाते हैं, तो वो जो तेल है वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो जाता है। तो इस वजह से मैं आपसे बोलूँगी कि बाहर का जो खाना है, चाइनीज़ वगैरह है या जो भी है, बाहर का खाना जो है वो अवॉइड कर दीजिए। बाहर का खाना आप बिल्कुल मत खाइए। साथ साथ में बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना मत खाइए, ठंडी जगह पे ना जाएं, ठंडी चीज़ें ना खाएं। एंड इसके बाद क्या है, खट्टी चीज़ें जैसे इमली एंड कैरी अभी आना शुरू हो गई हैं। एंड जैसे जो भी खट्टी चीज़ें हैं वो आप बिल्कुल भी ना खाएं। खट्टी चीज़ों से भी ये जो प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो खट्टी चीज़ें खाने से परहेज रखें। और साथ साथ आपको कुछ उपाय जो है वो करना है, वो भी मैं आपको बता दे रही हूँ। जैसे आप दोपहर का जो भोजन है वो खाते हैं तो उसमें जब भी आप तड़का लगवाइए तो अजवाइन या जीरे का जो प्रयोग है वो ज़रूर करवाइए, क्योंकि ये आयुर्वेदिक चीज़ें हैं। जीरा जो अजवाइन है वो तड़के के रूप में अगर यूज़ कर रहे हैं ना तो शीतपित्त जैसी समस्या जो है वो आपको नहीं होगी, एंड अगर हो गई है तो बहुत जल्दी सही हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें यूज़ कीजिए। एंड मैंने अपने बहुत सारे वीडियो शीतपित्त के ऊपर बनाए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन उन वीडियो को ज़रूर देखिए। मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। फाइनली एक चीज़ आज जो है वो भी मैं आपको बता दे रही हूँ। एक पत्थर आता है, पत्थर नहीं, अराउंड मिट्टी जैसा आता है। गांव में जो लोग रहते हैं वो बहुत ही आसानी से जानते होंगे, एंड जो लोग बाहर रहते हैं अगर उनको नहीं पता है तो आप किसी भी, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जिनको चीज़ें बहुत ही आसानी से नहीं मिलती हैं, फिर वो मैसेज करते हैं कि दीदी कमेंट बॉक्स में लिख के जाते हैं कि दीदी ये चीज़ कहाँ मिलेगी। तो ये जो चीज़ है ये आपको पंसारी की दुकान में मिल जाएगी, किसी भी जनरल स्टोर में, मतलब जहाँ भी किराना शॉप होगा वहाँ मिल जाएगी। एक रेड कलर का मिट्टी जैसा, मतलब मिट्टी का पत्थर होता है। मैं आपको कैसे समझाऊं, जैसे आ, कोई मिट्टी होती है तो उस, उसका एक डीला जैसा बना होता है, डीला मतलब गोल गोल एक पत्थर जैसा आकार होता है, उसी तरीके का होता है और रेड कलर का होता है, और उसको बोलते हैं गेरू। एक्चुअली आज मुझे एक कमेंट आया था कि दीदी इस पे वीडियो बनाइए, और ये मुझे रिलीफ मिला है एंड मैंने उसको बहुत ज़्यादा सर्च किया एंड फाइनली मुझे इस पे लगा है कि इस पे वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं उनके लिए, मेरे जो व्यूवर हैं उनके लिए ये वीडियो बना रही हूँ। तो एक गेरू जो आती है वो उस गेरू को आपको लेना है और उसका एक पाउडर जो है वो बना लेना है।
उसको मतलब मिक्सी में डाल के भी आप उसका पाउडर जो है वो बना सकते हैं, या आप चाहें तो हाथ से भी किसी आ, सल, वो मतलब जो खल बट्टा आता है, आप उसको क्या बोलेंगे, ओखली, हाँ ओखली से उसका जो पाउडर है वो बना लीजिए। और अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप किसी कपड़े में या किसी भी प्लास्टिक में रख के उसको किसी भारी चीज़ से ठोक के और उसका जो पाउडर है वो बना सकते हैं, ईजिली बन जाता है वो। वो पाउडर आपको बनाना है। उसके बाद आपको क्या लेना है, कोई भी आपको शहद मिल जाए, घर का मिल जाए, बाजार का मिल जाए, patanjali वाला मिल जाए या आपको डाबर वाला, मतलब जो भी ए टू जेड जो भी आपको हनी जो है वो मिल जाए, वो आपको हनी लेना है। और आपको वो जो गेरू का पाउडर आपने बनाया है वो गेरू के पाउडर में आपको शहद जो है वो मिक्स करना है। क्वांटिटी कितनी रहेगी, अगर आपको शीत पित्त की जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा है तो आप एक चम्मच गेरू जो है वो ले लीजिए और एक चम्मच शहद ले लीजिए। अगर आपको हल्की सी हुई है, मतलब आज ही हुई है और आज ही अगर आप ये दवा खा रहे हैं तो आपको आधा आधा चम्मच लेना है, आधा चम्मच गेरू और उसके साथ उससे आधा चम्मच हनी शहद। मतलब आपको कैसे लेना है, एक गोली जैसा बनाना है। अगर आपको एक चम्मच लग जाता तो एक चम्मच ले लीजिए, आधा चम्मच लग जाता तो आधा चम्मच लीजिए। एक टैबलेट जैसा आकार उसको देना है, या आप ऐसे ही स्पून में अच्छे से सान लीजिए और सान के उसको खा जाइए। इस तरीके से आप इसको यूज़ कीजिए। अब बहुत सारे हमारे व्यूवर्स हैं वो पूछते हैं कि दीदी कितने दिन तक इन सारी चीज़ों को यूज़ करना चाहिए, तो मैं आपसे बोलूँगी कि अगर आपको शीत पित्त की जो समस्या है वो दो चार पाँच दिन में ख़त्म हो जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, आप दो से पाँच दिन यूज़ कर सकते हैं। देन अगर पाँच से छः दिन में अगर आपकी समस्या खत्म नहीं हो रही है तो आप पंद्रह दिन इसको रेगुलर यूज़ कीजिए। पंद्रह दिन अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपकी जो शीत पित्त की समस्या है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। और ये मेरा खुद पे आजमाया हुआ फार्मूला बिल्कुल भी नहीं है। मेरे एक व्यूवर हैं, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने अपनी बात रखी है कि दीदी आप ये वीडियो बनाइए और इस पे मतलब बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है, तो इस पे मैं वीडियो जो है वो बना रही हूँ। तो आप लोग इस चीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिए। और जैसे मैंने बताया कि बाहर का खाना ना अवॉइड कीजिए और नॉन वेज वगैरह जो है वो बिल्कुल बंद कर दीजिए और इन सारी चीज़ों को जो है वो यूज़ कीजिए और आप देखेंगे कि आपको शीत पित्त की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी।
तो दोस्तों अगर आप ये फार्मूला जो है ये डीआईवाई यूज़ कर रहे हैं और अगर आपने यूज़ करी है, आपके लिए कितनी ज़्यादा हेल्पफुल रही है, आप अपने कमेंट जो हैं वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। और अगर आपने यूज़ नहीं करी है, आप यूज़ करने वाले हैं तो आप यूज़ कीजिए, उसके बाद आपको कितना बेनिफिट हुआ ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। और अगर बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, तो एक अपना जो मेवा होता है वो उस मेवे में एक आती है चिरौंजी, चिरौंजी का जो लेप है वो अपने फेस पे, हाथ पे, जहाँ भी आपको शीतपित्त की जो समस्या वो हुई है वहाँ पे उसका लेप जो है वो लगा लीजिए, तो उससे बहुत जल्दी ही आराम मिल जाता है। मतलब लगाने को तो आप एलोवेरा जेल जो है वो लगा सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि आपको केवल और केवल आप इस पे जो चिरौंजी है उसका लेप लगाएं। चिरौंजी का लेप इतना ज़्यादा असरदायक है कि ये अगर आप शीतपित्त के ऊपर लगाते हैं तो ये आपको 110% जो रिलीफ है वो दे देता है।
तो उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ एक और नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।